नगर पालिका जो सबसे बड़ी स्वशासकीय संस्थाओं से बाद मध्यम वर्ग के शहरों के लिए है, छोटे शहरों के लिए है, छोटे शहरी शहरी क्षेत्रों के लिए है, उसे कहते हैं नगर पालिका। जहाँ अंग्रेजी में नगर निगम को म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कहते हैं, वहीं नगर पालिका को अंग्रेजी में म्युनिसिपैलिटी कहते हैं या म्युनिसिपल कमेटी भी कहते हैं, पर सामान्यतः म्युनिसिपैलिटी या नगर पालिका कहा जाता है। हर राज्य अपनी नगर पालिकाओं के संगठन के लिए नगर पालिका अधिनियम बनाता है। एक तो नगर निगम अधिनियम हो गया, नगर निगम अधिनियम के तहत नगर निगमों का निर्माण होता है, जिसमें नगर पालिकाओं को नगर निगम का दर्जा देने का प्रावधान रहता है। जैसे छत्तीसगढ़ में तेरह के आसपास की संख्या में नगर निगम है। उसी प्रकार नगर पालिका अधिनियम होता है। यह अधिनियम नगर पालिका की शक्ति को निर्धारित करता है, यह अधिनियम उसके कार्य क्षेत्र को निर्धारित करता है, उनकी आय व्यय के संबंध में नियंत्रण रखता है। रही इसके संगठन की बात, तो नगर पालिका के सदस्यों की संख्या वह भी नगर की कुल जनसंख्या पर निर्भर करती है। चुनाव के लिए पूरे शहर को वार्डों में वैसे ही बांटा जाता है जैसे नगर निगम के संबंध में। वार्डों की संख्या का निर्धारण राज्यपाल के अधिकार क्षेत्र में आता है जैसे नगर निगम के संबंध में, और कुछ स्थान अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाओं आदि के लिए रखे जाते हैं। जो चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, जो वार्ड से चुने जाते हैं, उन्हें पार्षद कहते हैं। यही पार्षद शब्द नगर पालिका के प्रतिनिधियों को भी कहा जाता है, वहाँ भी पार्षद ही कहलाते हैं। रही पार्षद की योग्यताएँ, वो भी वही हैं जो नगर निगम की हैं। आयु की बात जरूर कर लूँ मैं कि 25 वर्ष की आयु हो, चाहे वे नगर निगम के हों पार्षद या नगर पालिका के हों, न्यूनतम आयु 25 वर्ष। और मतदाताओं की उम्र तो 21 वर्ष है, लेकिन प्रतिनिधियों की न्यूनतम आयु 25 मानी गई है। नाम मतदाता सूची में होना चाहिए, किसी विधि द्वारा अयोग्य घोषित ना किया जाए, किसी लाभ के पद पर ना हो, और समय समय पर जो कानून बनते हों उसके तहत वह पात्रता रखता हो। ये सारी योग्यताएँ नगर निगम के पार्षदों के लिए भी वही हैं जो नगर पालिका के लिए हैं।
नगर पालिका के अध्यक्ष नगर निगम के अध्यक्ष की तरह प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुना जाता है, डायरेक्ट इलेक्शन। और इसी प्रकार प्रत्यक्ष रूप से वयस्क जनता पार्षदों का निर्वाचन करती है। नगर पालिका के पार्षद अपने गुप्त मतदान से एक उपाध्यक्ष चुनते हैं। तो उस प्रकार नगर पालिका के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को जो पार्षद हैं वे अविश्वास प्रस्ताव से हटा भी सकते हैं। तो ये आपको समझना होगा कि नगर निगम में जहाँ मेयर और सभापति होते हैं और मेयर को अध्यक्ष कहा जाता है, नगर निगम में, नगर पालिका में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। और इन दोनों को उपस्थिति, उपस्थित सदस्यों के बहुमत से पारित होने पर अविश्वास प्रस्ताव के मद्देनजर इन्हें पद से हटाया जा सकता है। नगर पालिका की भी एक परिषद होती है, जो सामान्य सभा जिसे हम कह सकते हैं, जिसकी बैठक माह में कम से कम एक होना जरूरी है और इस बैठक की अध्यक्षता अध्यक्ष करता है, जबकि नगर निगम के बैठक की अध्यक्षता सभापति करते हैं। नगर निगम के बैठक की अध्यक्षता सभापति करते हैं। रायपुर नगर निगम की बात करें तो रायपुर नगर निगम के मेयर कौन है या महापौर कौन है? उनका नाम है श्री एजाज ढेबर। और अध्यक्ष की बात करें, सभापति की बात करें तो सभापति कौन है? श्री प्रमोद दुबे। तो अब आप समझ गए होंगे दोनों में अंतर नगर निगम के। यही श्री प्रमोद दुबे पूर्व में महापौर भी थे, मेयर थे, बाद में उनका चुनाव सभापति के लिए हुआ और मेयर कोई और बने जिनका नाम मैंने बताया, जैसे श्री एजाज ढेबर। नगर पालिका में स्थिति कुछ अलग है, वहां अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं और गुप्त मतदान से उपाध्यक्ष चुना जाता है और बैठक कम से कम इनकी महीने में एक होना जरूरी है और इसकी अध्यक्षता अध्यक्ष करते हैं, जबकि नगर निगम की अध्यक्षता मेयर नहीं करते, नगर निगम की अध्यक्षता सभापति करते हैं। नगर पालिका परिषद का प्रशासन कैसे चलता है? जैसे नगर निगम के प्रशासन के लिए मैंने आपको बताया कि जोन कमिश्नर होते हैं, जोनल कमिश्नर, उसके अलावा म्युनिसिपल कमिश्नर जिसे हम निगम आयुक्त कहते हैं। आखिर नगर पालिका का कैसे प्रशासन होता है? नगर पालिका में एक मुख्य प्रशासनिक अधिकारी जिसे सीएमओ कहते हैं, ये विभिन्न परिषद और समितियों द्वारा जो निर्णय लिए जाते हैं उन्हें लागू करने का काम करवाता है, उन्हें संपादित करने का काम करवाता हूँ।
नगर पालिका भी नगर निगम की तरह कई समितियों के माध्यम से काम करती है और वे उन समितियों में पार्षद ही होते हैं। स्वास्थ्य समिति, सफ़ाई समिति, सांस्कृतिक समिति, बजट समिति, सामाजिक कार्य समिति, ऐसी अलग अलग समितियाँ बनी हैं। और एक पार्षद एक से ज़्यादा समितियों का सदस्य होता है और हर समिति का एक पार्षद अध्यक्ष होता है। उनकी अध्यक्षता में समितियों की बैठक होती है। नगर पालिका का भी हाल उसी तरह का है, उसी तरह की व्यवस्था है कि नगर परिषद और समितियों द्वारा निर्णय जो लिए गए हैं उनको कार्यान्वित करने के लिए जो प्रशासनिक अधिकारी नगर निगम में निगम आयुक्त कहलाता है, वो नगर पालिका में मुख्य नगर पालिका अधिकारी कहलाता है। CMO, chief municipality officer. इनके संपादन के लिए जैसा मैंने कहा समितियां, उपसमितियां हैं और इसमें पार्षद होते हैं। इसके अलावा कुछ स्थायी सदस्य भी रहते हैं। उन स्थायी सदस्यों में कार्यपालन अधिकारी, स्वास्थ्य अधिकारी, सफाई कर्मचारी अधिकारी, म्युनिसिपल इंजीनियर, ओवरसियर, चुंगी अधिकारी, शिक्षा विशेषज्ञ आदि स्थायी हैं। अब ये स्थायी लोग क्यों हैं इसमें? देखिए, पार्षद लोगों का कार्यकाल पाँच साल का अधिकतम होता है और यदि कुछ बात हुई तो इनको पूर्व में भी भंग किया जा सकता है और छह माह के अंदर फिर से चुनाव होते हैं। ऐसी स्थिति में पार्षद अपने अपने विषयों के मास्टर नहीं होते, विशेषज्ञ नहीं होते, माहिर नहीं होते और दूसरी बात, कोई सततता नहीं रहती। पार्षद की स्वास्थ्य समिति ने हेल्थ क्लिनिक बनाने का निर्णय लिया और उसका ये मॉडल तैयार किया, ये स्वरूप तैयार किया और उसके लिए उसने आदेश दे दिया संबंधित अधिकारी को। अब दुर्भाग्य से ऐसा कुछ होता है कि चुनाव हो जाते हैं, पार्षदों का कार्यकाल खत्म हो जाता है या भंग हो जाता है। अब नए पार्षद वगैरह आते हैं तो वे नए तरीके से क्लिनिक की बात करेंगे और सब कुछ व्यवस्था को बदलने का एक प्रयास होगा। ऐसी स्थिति में पुराने सारे खर्च बेमानी हो जाएँगे, व्यर्थ हो जाएँगे। समय का विलंब तो अलग, नुकसान अलग होगा ही, आर्थिक नुकसान तो है ही। इससे बचने के लिए कुछ स्थायी अधिकारियों को भी इन समितियों में डाला गया है, जो पार्षद बदलते रहें, लेकिन समितियों के वो सदस्य बने रहते हैं स्थायी रूप से। जैसे मैंने बताया, कार्यपालन अधिकारी, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, हेल्थ ऑफिसर, सफ़ाई अधिकारी, म्यूनिसिपल इंजीनियर जो कंस्ट्रक्शन के काम करते हों, सड़क के बनाने के, पुल बनाने के, ऑफ़िस कार्यालय के मकान बनाने के, भवन बनाने के, ओवरसियर, चुंगी अधिकारी, शिक्षा विशेषज्ञ। ये लोग स्थायी रूप से इन समितियों में हैं। शिक्षा विशेषज्ञ म्यूनिसिपैलिटी के तहत आने वाले जितने भी स्कूल वगैरह हैं, इनके बारे में उसकी पकड़ बेहतर रहती है। रही रायपुर की बात तो यहाँ पर तो शिक्षा के नाम पर केवल स्कूल ही नहीं चलाए जा रहे हैं, बल्कि कई अन्य प्रावधान भी किए गए हैं। और ऐसे प्रावधान जो पूरे देश के लिए एक उदाहरण माने जा सकते हैं। उदाहरण के लिए नालंदा परिसर, उदाहरण के लिए सेंट्रल लाइब्रेरी, उदाहरण के लिए कुछ अन्य लाइब्रेरियाँ कुछ अलग मॉडल पे खोली गई हैं। ये लाइब्रेरियाँ 24 घंटे चलती हैं 24 आवर्स खुली रहती हैं। सभी तरह की सुविधाएँ हैं। आप सोच सकते हैं म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इसमें किस तरीके से काम कर रहा है। तो इस प्रकार नगर पालिका परिषद का प्रशासन भी कमोबेश नगर निगम जैसा ही है। हाँ, स्तर थोड़ा छोटा, दायरा छोटा तो स्तर भी छोटा। नगर पालिका के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी और आपको मालूम होनी चाहिए। संगठन आपने समझ लिया, कार्यक्षेत्र समझ लिया। कार्यक्षेत्र तो वैसा ही है जैसा कि नगर निगम का होता है, वही कमोबेश वही कार्य करने हैं जो नगर निगम को करने होते हैं, लगभग समान हैं। आ, लेकिन हाँ, कुछ क्षेत्र इनके ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, जैसे सफाई, कांजी हाउस, जन्म मृत्यु पंजीयन, सड़कों का निर्माण, भवनों का निर्माण आदि आदि, बाकी सब वही हैं। तो नगर पालिका के कार्यों पर हम विस्तार से नहीं जाएँ और मान लें, समझ लें कि नगर निगम के ही कार्य सब इनके हैं। जो महत्वपूर्ण बात इनके कार्यों में आती है वो संक्रमण रोगों से बचाव। नगर निगम के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, जैसा मैंने बताया, महामारियों से बचाव करने की व्यवस्था करना, गंदी बस्तियों की साफ सफाई की व्यवस्था करना नगर पालिका के लिए बहुत अहम कार्य हो जाता है, क्योंकि उस स्तर पर शुरू होती है गंदगी होना, उस स्तर पर शुरू होता है झुग्गी झोपड़ियों का बढ़ना और मशरूम करना। तो उस स्तर पर ही यदि सुनिश्चित कर लिया जाए कि झुग्गी झोपड़ियां साफ हों, तो जब ये नगर पालिका या छोटे नगर बड़े नगर का रूप लेंगे तो ये सुनिश्चित हो जाएगा तब तक कि झुग्गी झोपड़ियां साफ हैं। तो इसलिए संक्रमण रोगों से बचाव करना नगर पालिका के कार्य क्षेत्र में एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। साफ सफाई रखवाना, शौचालयों की व्यवस्था करना आदि आदि।
नगर पालिका के संबंध में एक विशेष जानकारी कि नगर पालिका को जनसंख्या के आधार पर चार वर्ग श्रेणियों में बांटा गया है। पहले वे नगर जिनकी जनसंख्या प्रथम श्रेणी वो जिनकी जनसंख्या पचास हज़ार से ज़्यादा है। दूसरे जिनकी जनसंख्या पचास से कम और बीस से ज़्यादा, बीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच, वो दूसरी श्रेणी। तीसरी श्रेणी दस हज़ार से बीस हज़ार की जनसंख्या और चौथी श्रेणी दस हज़ार से कम। दूसरे शब्दों में आप ये समझ सकते हैं कि नगर पालिका की न्यूनतम जनसंख्या कितनी हो सकती है? पाँच छह हज़ार से ऊपर हो, तब जाके वो नगर पालिका की श्रेणी में आएगा। और नगर पालिका की कौन सी श्रेणी में आएगा, ये फिर पाँच हज़ार, आठ हज़ार के बाद की संख्या के आधार पर पचास हज़ार से ऊपर तक की संख्या पर निर्भर करता है। तो ये चार श्रेणियों में नगर पालिका को विभाजित किया गया है जनसंख्या के आधार पर। और ये विभाजन केवल एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए है, प्रशासनिक सुविधा के लिए है। बाकी जो कार्यक्षेत्र, कार्यशैली, संगठनात्मक संरचना और ये सब बाकी या चुनावी प्रक्रिया, ये सब एक ही जैसा है, कोई अंतर नहीं। तो इस प्रकार हम नगर पालिका का भी अब अध्ययन कर लिए। अब हम चलते हैं अंतिम पायदान पर। इस व्यवस्था के शहरी स्वशासन व्यवस्था के अंतिम पायदान पर ही नहीं, बल्कि इस अध्याय के लगभग अंतिम छोर पर अब हम चल रहे हैं, और वह है नगर पंचायत। जैसा मैंने पूर्व में बताया, नगर और पंचायत शब्द जो जुड़ा है, तो आप समझ लीजिए ऐसी पंचायत जो नगर की ओर बढ़ रही है, नगर नहीं बनी है। तो सबसे निम्न स्तर पर शहरी व्यवस्था में जो स्वशासन की व्यवस्था है वह कहलाती नगर पंचायत। नगरीय क्षेत्र की पहली स्वायत्त संस्था। नगर पंचायत की व्यवस्था वहां की जाती है जो विकासशील क्षेत्र में हो, ऐसे क्षेत्र जो ग्रामीण क्षेत्र से नगरीय क्षेत्र की ओर बढ़ रहे हैं, खासकर शहरों की पेरीफेरी में, शहरों के दायरे में, आउटर दायरे में जो शहर आ जाते हैं, जो गांव बस जाते हैं, वे शहर की ओर, शहरीकरण की ओर अग्रसर हो चलते हैं। इस प्रकार ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र के बीच की श्रेणी वाले क्षेत्र के लिए नगर पंचायतों की व्यवस्था है। ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र के बीच में अलग अलग राज्यों में इन्हें अलग अलग नाम दिया है, जैसे बिहार में अधिसूचित क्षेत्र समिति, लेकिन छत्तीसगढ़ में इसे नगर पंचायत ही कहा जाता है, तो आप इसे नगर पंचायत के रूप में ही याद रखें। रही बात नगर पंचायत के सदस्यों के संगठनात्मक शैली की, संगठनात्मक ढांचे की, तो इसके सदस्यों के भी जनता के द्वारा चुना जाता है और उसी वार्ड रूप में चुना जाता है और चुने हुए प्रतिनिधियों को वैसे ही पार्षद कहा जाता है, जैसे नगर निगम और नगर पालिका में है। और नगर पंचायत का जो प्रधान है वह नगर पालिका के प्रधान जैसा अध्यक्ष ही कहलाता है। नगर निगम के प्रधान को क्या कहते हैं? मेयर, महापौर। और जो सभा चलाता है, सामान्य सभा, सभा सामान्य परिषद, वह सभापति नगर निगम में, लेकिन यहाँ पर अध्यक्ष ही कहलाता है। पार्षद और अध्यक्ष का निर्वाचन जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से ही होता है, जैसा कि नगर पालिका में होता है। पार्षद अपने में से एक को उपाध्यक्ष चुनते हैं, जैसा कि नगर पालिका में चुनते हैं। इसके साथ ही नगर पंचायत का जो कार्यकाल है वह भी नगर पालिका जैसा पाँच वर्ष का होता है, लेकिन पाँच वर्ष पहले भी ये भंग हो सकती है, जैसे नगर निगम हो सकती है, नगर पालिका हो सकती है, और छः माह के अंदर इसका चुनाव कराना जरूरी है। इसके कार्य क्या हैं? वैसे ही जैसे कि नगर पालिका के हैं, फिर और छोटे स्तर पर, क्योंकि नगरीय व्यवस्था भी यहाँ नहीं आई है तो नगरीय समस्याएँ नहीं हैं, लेकिन चूँकि एक जनसंख्या वहाँ रहती है इसलिए नगर पंचायत है। और नगर पंचायत की अधिकतम जनसंख्या यदि हम देखें तो वो करीब पाँच छः सात हज़ार से कम ही होगी, क्योंकि दस हज़ार से नीचे चौथी श्रेणी की नगर पालिका आती है, हमने अभी अध्ययन किया तो दस हज़ार से नीचे आती है न, नगर पालिका। लेकिन यदि तीन चार हज़ार की जनसंख्या शहरीकरण की ओर अग्रसर हो रही है तो वह भी नगर पंचायत की श्रेणी में आ जाती है और उसके कार्य भी लगभग वैसे ही हैं जैसे नगर पालिका के, चाहे सड़क, नाली, गली, गलियों आदि की सफाई, इसके अलावा सार्वजनिक शौचालय, जल प्रदाय योजनाएँ, सार्वजनिक बाजार, अग्निशमन, शमशान घाट, जन्म मृत्यु पंजीयन आदि आदि। तो कार्य वही हैं जो नगर निगम के थे, नगर पालिका के हैं और वही नगर पंचायत के भी हैं। नगर पंचायत के कार्यों की बात करते समय हम उन कार्यों को ना दोहराएँ या ना माने जो केवल शहरी क्षेत्रों में हो सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए नगर पंचायत में पुलों आदि के निर्माण की जरूरत नहीं होती।
तो पुल के कार्य, सड़क बनाने के कार्य, ये बनाने के जो कार्य हैं, ये नगर पंचायत नहीं करती, उसके लिए कुछ और प्रावधान है। लेकिन हाँ, सड़क को मेंटेन करना, उसकी सफ़ाई करवाना आदि ये नगर पंचायत के दायरे में आता है। अब हम आते हैं इनके कार्यों को समझने के बाद ऐच्छिक कार्य क्या है। ऐच्छिक कार्य से मतलब है वॉलंटरी, यदि उसे लगता है तो वो करे, बाइंडिंग नहीं है। ऐसे ऐच्छिक कार्यों में आता है गंदी बस्ती का सुधार, वाचनालय की व्यवस्था, लाइब्रेरी, जिसका मैंने जिक्र भी किया नगर पालिका के संबंध में, सेंट्रल लाइब्रेरी और नालंदा लाइब्रेरी के संबंध में, सार्वजनिक स्नानागार की व्यवस्था, पब्लिक टॉयलेट और पब्लिक बाथ, तालाबों में उचित घाटों की व्यवस्था, फिर पर्यावरण संरक्षण, नगरीय वानिकी, गार्डन वगैरह बनाना, लोगों के लिए वॉकिंग का पाथवे बनवाना, आर्थिक व सामाजिक कमजोर वर्गों के लिए योजनाएँ बनाना और समाज के कमजोर विकलांग वर्गों की रक्षा के लिए कुछ प्रावधान करना, ये ऐच्छिक कार्यों में आते हैं। यदि उनकी बजट परमिट करता है, यदि उनकी आ, उनका समय उन्हें अनुमति देता है, तो इन क्षेत्रों में भी वे कार्य कर सकते हैं, इसके लिए वो प्रतिबंधित नहीं है। इस बात को आपको ख्याल रखना। दूसरे शब्दों में ये जो तीनों संस्थाएँ हैं, इनके कार्य की सीमा कुछ निर्धारित निश्चित नहीं की जा सकती। ये वे सभी कार्य करने के लिए सक्षम हैं जिसे वे करना चाहें और जो संभव है अपने क्षेत्र की जनता के हित में। यदि वो जनहित में दिखते हैं वे कार्य तो वे अवश्य करें। सौंदर्यीकरण की यदि बात है तो उसकी कोई सीमा नहीं है। शहरी सौंदर्यीकरण को लेकर बोलते हैं स्काई इज द लिमिट, आकाश ही सीमा है। तो ये ऐच्छिक कार्यों की श्रेणी में आएगा कि कितना सौंदर्यीकरण किया जाए। तो ऐच्छिक कार्य भी इन तीनों निकायों के संबंध में आप जोड़ सकते हैं। अब आता है इसकी आय का साधन क्या है। नगर पंचायत की आय का विधान मंडल द्वारा ही प्रस्तावित शुल्क, पथकर, फीस संग्रहित करने और विनियोजित करने के लिए उसे यदि अधिकृत कर दिया जाए तो ऐसा करता है। राज्य सरकार की संचित निधि से इन संस्थाओं को कुछ सहायता मिलती है, अनुदान भी दिया जाता है और ये राज्य सरकार की अनुमति से ऋण भी ले सकते हैं।
जिसे बाद में उसे नगर निगम को, जिसे नगर पंचायत को स्वयं अपनी आय जनरेट करके उसे चुकाना होता है। कुछ ऐसी योजना यदि प्रस्तावित है जिसके त्वरित नियोजन की ज़रूरत है और उसके लिए सरकार से पैसा नहीं आ पा रहा है तो वह सरकार की अनुमति से ऋण ले सकती है, बैंकों से, कोऑपरेटिव बैंक से, अन्य संस्थाओं से। और अपने कार्य को पूरा संपादित करने के बाद आगे होने वाली आय से उस ऋण की चुकाई, भरपाई कर सकती है। या जो अनुदान का पैसा समय पर आने पर सरकार के द्वारा पैसा मिलने पर उसमें से कुछ हिस्सा चुका सकती है। तो इस प्रकार स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के सभी तरह की संस्थाओं के हमने आय के साधनों का भी अध्ययन कर लिया। अब हम कुछ अपवादों की बात करें। कुछ क्षेत्र ऐसे होते हैं जहाँ की जनसंख्या आ, किसी खास वर्ग के लोगों से बनी है, जहाँ के निवासी किसी खास तबके के हों। उदाहरण के लिए हम देखें तो भिलाई। जब भिलाई स्टील प्लांट बना था उन्नीस सौ छप्पन संतावन में, तो उस समय भिलाई एकमात्र छोटा सा गाँव था। स्टील प्लांट बनने के बाद वहाँ पर इंजीनियरों का आना हुआ, वर्क फोर्स का आना हुआ और छोटे छोटे और उद्योग खुले और इस प्रकार वो थोड़ा सा नगर का रूप लेने लगा, बड़े गाँव का रूप लेने लगा। लेकिन एक बड़ा क्षेत्र ऐसा था, काफ़ी बड़ा क्षेत्र, जो गाँव से हटकर काफ़ी कुछ टाउनशिप जैसा था, जिसमें पक्के मकान बना दिए थे भिलाई स्टील प्लांट के अधिकारियों ने, कंपनी ने। वहाँ उनके कर्मचारी, अधिकारी, मार्केट प्लेस और ये सब था। और उस क्षेत्र में अधिकतर लोग भिलाई स्टील प्लांट से जुड़े हुए लोग थे। दूसरा उदाहरण कोरबा, एनटीपीसी। एनटीपीसी कोरबा यदि आप जाएँ तो आप पाएँगे एक बहुत बड़ा ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर एनटीपीसी से जुड़े हुए लोग ही रहते हैं, जीवन यापन करते हैं, उनकी जीविका भी वही है, उनका रहन सहन, आमोद प्रमोद, यानी वो सेल्फ सफिशिएंट यूनिट है, स्वयं में पर्याप्त एक यूनिट हो जाता है वो। और उस टाउनशिप के बाहर का शहर दूसरा ही है। तीसरा उदाहरण, आप जबलपुर जाएँ या महाराष्ट्र में देवलाली जाएँ तो वहाँ पर, या मध्य प्रदेश में मऊ जाएँ, वहाँ पर आप पाएँगे कि अधिकतर जो जनसंख्या है, वह सैनिकों की है या फौज से जुड़े हुए लोगों की है। ऐसी स्थिति में फौज से जुड़े हुए लोग या कोरबा में एनटीपीसी से जुड़े हुए लोगों की बहुलता या जो मैंने एक और उदाहरण दिया भिलाई स्टील प्लांट में, भिलाई स्टील प्लांट से जुड़े हुए लोगों की बहुलता उस समय। तो वो न नगर पालिका में फिट होते हैं, न नगर निगम में, न नगर पंचायत में। तो ऐसी स्थिति में क्या वहाँ पर स्वायत्त संस्था न हो, उनका स्वशासन न हो? नहीं। यदि स्वशासन उपयोगी है, उपयुक्त पाया गया है तो इन जगहों में भी स्वशासन की व्यवस्था की जा सकती है और है। आर्मी के क्षेत्र में, जैसा मैंने जबलपुर का उदाहरण दिया, देवलाली का उदाहरण दे रहा हूँ, ऐसे फौजी इलाकों में जो अच्छी पॉपुलेशन जहाँ पर फौजियों की है, मऊ में, वहाँ पे जो स्व जो संस्थाएँ हैं, स्थानीय स्वशासन की संस्था, उसे कहते हैं कैंटोनमेंट बोर्ड, छावनी बोर्ड, कैंटोनमेंट, छावनी। बंदरगाहों में पोर्ट ट्रस्ट, जहाँ बंदरगाह से जुड़े हुए ऑक्यूपेशन को लेकर एक बहुत बड़ी संख्या लगभग एक नगर जैसी बस गई है। सभी लोग नगर, सभी लोग बंदरगाह के आ, से संबंधित रोज़गार से जुड़े हुए हैं। वहाँ पर होगा पोर्ट ट्रस्ट, कैंटोनमेंट बोर्ड और कुछ जगह सुधार प्रन्यास। ऐसी तरह की ये सब क्या हैं? ये भी स्थानीय स्वशासन संस्थाएँ हैं। कैंटोनमेंट बोर्ड भी स्थानीय स्वशासन संस्था है। इसके संरचना की बात करें, संगठन की बात करें तो छावनी बोर्ड रहता है, कैंटोनमेंट बोर्ड जो वहाँ स्थापित होता है, सैनिक रहते हैं, रक्षा मंत्रालय के अधिकारी से जुड़े रहते हैं, कल्याणकारी और सुरक्षा कार्यों को ये वहाँ पे उसका निर्वहन करते हैं। बंदरगाह की बात करें तो बंदरगाह न्यास होता है। बंदरगाह न्यास, कलकत्ता, चेन्नई, मुंबई, कोचीन, यहाँ पर विशाखापट्टनम, यहाँ पे पोर्ट हैं। इन्हें बंदरगाहों के पास के क्षेत्र में बसाया गया है। बंदरगाह न्यास बंदरगाह पर माल और यात्रियों की सुविधा संबंधी कार्य करता है। ऐसे एक होता है सुधार प्रन्यास। बड़े बड़े शहरों में जहाँ बहुत तेज़ी से जनसंख्या बढ़ रही हो, वहाँ की व्यवस्था के लिए यह सुधार प्रन्यास बनाया गया है। और इन सभी संस्थाओं को, चाहे वे कैंटोनमेंट बोर्ड हो, चाहे पोर्ट ट्रस्ट हो, चाहे सुधार संन्यास हो, इन सभी की आय का साधन वही दो हैं, सरकार से सहायता और स्थानीय कर। कर बशर्ते उसका प्रावधान किया गया हो स्थानीय विधान मंडल द्वारा, उसका अधिकार दिया गया हो तो।
तो इस प्रकार हमने पंचायती राज और स्वशासन से संबंधित विस्तृत जानकारी ले ली, समझ लिया। और अब काफ़ी कुछ समझ गए हैं कि पार्षद कितना महत्वपूर्ण होता है अपने क्षेत्र में, पंच कितना महत्वपूर्ण होता है अपने क्षेत्र में, और ऊँचे स्तर की राजनीति में जाने के लिए यदि हम नीचे से अपनी राजनीति की शुरुआत करें तो हमें फ़ील्ड एक्सपीरियंस अच्छा होगा। अच्छे अनुभवों के साथ हम ऊपर की ओर जाएँगे और देश के लिए बेहतर काम करने के लिए क्वालिफाइड रहेंगे, योग्य रहेंगे। ये सब जानने के बाद थोड़ा सा हम तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन की एक बार और बात करें। इनकी क्या विशेषता थी? सेवेंटी थर्ड सेवेंटी थर्ड संशोधन जो 1992 में आया था, ये बहुत क्रांतिकारी था। तीन स्तरीय संरचना पहली बात, तीन स्तर पे है, चाहे ग्रामीण या शहरी, दोनों में ही तीन तीन स्तर हैं। दूसरा, पाँच वर्ष का कार्यकाल सुनिश्चित। तीसरा, विषयों का डिवीज़न। चौथा, आदिवासी के अधिकारों की रक्षा। पांचवा, आरक्षण की व्यवस्था की गई, चाहे महिलाओं के लिए हो, अनुसूचित जाति के लिए हो, अनुसूचित जनजाति के लिए हो, पिछड़े वर्गों के लिए हो। और ये स्पष्ट किया गया कि अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्गों के लिए जो आरक्षण का प्रावधान है, उसी के तहत महिलाओं का आरक्षण एक तिहाई। उसके बाद राज्य चुनाव आयुक्त तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन कानूनों ने राज्यों में स्थानीय स्वशासन निकाय के चुनाव करने का दायित्व चुनाव आयोग को दिया। यानी एक संवैधानिक संस्था चुनाव आयोग इन संस्थाओं का भी, स्वायत्त संस्थाओं का भी चुनाव कराएगी, अर्थात उससे उसकी जो विश्वसनीयता है वो बढ़ेगी। सरकार चुनाव नहीं कराती, नगर निगम के अधिकारी मिलकर चुनाव नहीं कराते, इसकी ज़िम्मेदारी चुनाव आयोग को ही दी गई है, जिससे निष्पक्षता सुनिश्चित की गई है। चुनाव की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगता। और राज्य चुनाव आयुक्त के ज़रिए से जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन हुआ, उसमें ये सुनिश्चित किया गया कि ऐसे चुनाव हों। अगली विशेषता, वित्त आयोग की व्यवस्था, उनकी ताकत, उनकी शक्ति। स्थानीय स्वशासन निकाय की वित्तीय स्थिति पर विचार करना, उसके लिए निधि का मार्ग बताना, स्थापित करना, राज्यपाल के साथ संबंध बनाए रखना, ये वित्त आयोग का बहुत महत्वपूर्ण कार्य प्रावधान किया गया।
और इसका कार्यकाल भी पाँच वर्ष किया गया। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन बड़ा क्रांतिकारी संशोधन हुआ। भारत की राजनीतिक व्यवस्था को काफ़ी गहराई तक फैलाया। लोकतांत्रिक व्यवस्था का जमीनी आधार तैयार किया। बिल्कुल निम्नतम स्तर पर मतदाता को अपने मतपत्र की महत्ता को समझने में मदद किया। इन संशोधनों की महत्ता का एक पहलू ये भी है कि सरकार द्वारा इन स्थानीय संस्थाओं पर नियंत्रण का भी प्रावधान रखा गया है, ताकि उनका समय समय पर निरीक्षण कर सकते, सुनिश्चित करे कि ये समग्र संस्थाएँ अपनी अपेक्षित दिशा और दशा में काम कर रही हों। संतुष्ट न होने पर इनके विरुद्ध कार्रवाई करने का अधिकार भी है और इस प्रकार सरकार का इसमें काफ़ी कुछ नियंत्रण रहता है। सरकार तो इन्हें भंग भी कर सकती है, नए चुनाव करवा सकती है। हाँ, ये चुनाव छः माह के अंदर होना ज़रूरी है, लेकिन भंग करने का एक आधार होना चाहिए। असली देखा जाए तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का उद्देश्य तो एक ही है और वो है जनता की सेवा, देश की उन्नति। इसलिए ये ज़रूरी है कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार और इन संस्थाओं के बीच में तालमेल हो, सहयोग हो, एक मत, एक मतता हो, एकजुटता हो, किसी तरह का वैमनस्य न हो। स्थानीय स्वशासन व्यवस्था का लोकतंत्र से बड़ा गहरा संबंध है। इसीलिए स्थानीय स्वशासन को लोकतंत्र की आत्मा कहा जाता है। इसीलिए स्थानीय स्वशासन को अत्यधिक महत्वपूर्ण कहा जाता है। तो अब आपको मानना होगा कि हमने एक बहुत महत्वपूर्ण अध्याय का अध्ययन किया है। लोकतंत्र की आत्मा के अर्थ आप समझ सकते हैं। The soul of the democracy, मतों की महत्ता, नागरिक की स्वयं की महत्ता, इसके प्रति सजगता, ये तभी आती है जब हम इन स्वायत्त संस्थाओं की चुनावी प्रक्रिया में भाग लें। और इसलिए एक अच्छे नागरिक के नाते हमारा ये अहम रोल हो जाता है, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि हम स्थानीय स्वशासन की प्रक्रिया से जुड़े रहें। निष्कर्ष ये कि इस अनुभव से यही संकेत मिलते हैं कि स्थानीय शासन का निकाय एक एजेंसी की भूमिका निभाते हुए केंद्र और राज्य सरकार के विकास कार्यों को लागू करना जारी रखे। स्थानीय स्वशासन को ज़्यादा शक्ति देने का मतलब है हम सत्ता के वास्तविक विकेंद्रीकरण के लिए तैयार रहें।
शक्ति को लेकर बार बार खींचतान होती है। ये आरोप प्रत्यारोप चलते हैं कि नगर पालिका, नगर निगम बार बारंबार इस बात को के लिए आगाह करते हैं शासन को कि हमें और अधिकार दिए जाएँ। और इस खींचतान में कई बार समस्याएँ आती हैं। लेकिन जैसे जैसे जागरूकता होगी, उत्तरदायित्व की भावना बढ़ेगी वैसे वैसे निश्चित रूप से सत्ता का विकेंद्रीकरण होगा ही और उसके लिए हम तैयार रहें। आखिरकार लोकतंत्र का मतलब क्या है? लोकतंत्र मतलब सत्ता में जनता की भागीदारी। और ये भागीदारी का सबसे अच्छा उदाहरण है निम्नतम स्तर पर, चाहे वो ग्राम पंचायत पे, चाहे नगर पंचायत की बात करें। गाँव और शहर दोनों जगह के लोगों को अपने लिए फैसला लेने का अधिकार होना चाहिए कि उनके लिए क्या नीति उचित होगी, क्या कार्यक्रम उचित होंगे, किन चीज़ों को प्राथमिकता दी जाए, किन्हें अपनाना है, किन्हें नहीं अपनाना है, किस पे कितना खर्च करना है, किसके लिए कितना खर्च करना है, आदि आदि। और यदि जनता को इस बात के प्रति सजग कर दिया जाए तो निश्चित रूप से एक समय ऐसा आएगा जब हम सत्ता के विकेंद्रीकरण के लिए अपने को बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लेंगे। स्थानीय स्वशासन की बात करें तो इसके संबंध में जो कानून बने हैं वो लोकतंत्र की दिशा में बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, चाहे वे संशोधन के रूप में हो, चाहे वे अन्य कानूनों के रूप में हो, चाहे उन्नीस सौ बावन से किए गए प्रयास के रूप में, उन्नीस सौ बावन, फिर उन्नीस सौ छप्पन, बलवंत राय मेहता उन्नीस सौ उनसठ, उसके बाद 1977, 77 के बाद 89 और फिर आगे 92 और 93। और आने वाले समय में और उम्मीद है कि जैसे जैसे हम अपने को बेहतर लोकतांत्रिक व्यवस्था में ढालेंगे, वैसे वैसे शक्तियों का उतना ही विकेंद्रीकरण होगा और स्वशासन की जो कल्पना है वो और साकार होती नजर आएगी। लेकिन लोकतंत्र की यदि असली परीक्षा की बात करें तो वो कानूनी प्रावधान से नहीं है, बल्कि उन प्रावधानों को सही रूप में अमली जामा पहनाने से है, सही रूप में लागू करने से है। कानून क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, इसके प्रति तो हम सब सजग हैं, समझते हैं, लेकिन हमें सजगता लानी है कि इन कानूनों को सही तरीके से लागू करना, अर्थात स्वयं सफाई के प्रति जागरूक हों, स्वयं शहर की सुरक्षा, सौंदर्य, पर्यावरण के प्रति जागरूक हों, जिसमें अभी काफ़ी सुधार की जरूरत है। शहर की सफाई के प्रति हम जागरूक हों।
हम क्यों इन स्वायत्त संस्थाओं पर निर्भर रहते हैं इन सब कार्यों के लिए? यदि हम स्वयमेव ये सब कार्य करने लगे तो ये स्वायत्त संस्थाएँ अपना ध्यान हमें और बेहतर सुविधाएँ देने में लगा सकती हैं। तो इस प्रकार ये अध्याय यहाँ पर समाप्त होता है स्वायत्त शासन का, और बिना प्रश्न के, बिना प्रश्नों के यह पूरा नहीं माना जाएगा। तो इसलिए अब चलें, हम आगे चलें। कुछ ऐसे प्रश्न जो महत्वपूर्ण हैं उसके लिए कुछ गाइडलाइंस और बाकी सब आप विस्तार से लिखें। प्रश्नों की श्रृंखला में कुल आपको छह प्रश्न दिए गए हैं और ये छहों ही प्रश्न बड़े स्ट्रेट हैं, क्योंकि विषय ही जो है उसमें किसी तरह की एनालिसिस आपके इस अध्याय में नहीं है, बल्कि फैक्चुअल है। तो इसलिए प्रश्न ही ज़्यादा रहेंगे, दिशा निर्देश कम रहेगा। पहला प्रश्न, स्थानीय स्वशासन का क्या अर्थ है? LOCAL SELF GOVERNMENT का अर्थ क्या है, उसकी परिभाषा क्या है, इसको स्पष्ट करें। इसी के साथ इसी में जुड़ें, इसकी आवश्यकता या महत्ता क्या है, क्यों यह आवश्यक है और महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न, इसकी आवश्यकता और महत्वपूर्ण पर विस्तार से आपको बताया गया है और अंत में निष्कर्ष के समय भी इस पर प्रकाश डाला गया, तो उसको थोड़ा सोचते हुए इस प्रश्न के उत्तर को लिखेंगे। दूसरा, दूसरा प्रश्न ग्राम पंचायत से जुड़ा हुआ, क्योंकि वह सबसे नीचे का आधार है हमारी स्वायत्त शासन संस्था का। ग्राम पंचायत को समझना बहुत जरूरी है, इसलिए उससे संबंधित प्रश्न ग्राम पंचायत का गठन, उसका कार्य और आय के संसाधनों की विवेचना करें। ग्राम पंचायत। तीसरा प्रश्न, नगर निगम। नगर निगम के गठन और प्रशासन व्यवस्था पर प्रकाश डालें। मैं बात कर रहा हूं नगरीय व्यवस्था के नगर निगम की। उसका संगठन कैसे, उसका निर्माण होता है, कहाँ नगर निगम होते हैं, उसका निर्माण कैसे होता है और उसके अलावा उसकी प्रशासनिक व्यवस्था कैसी, नगर निगम किस तरीके से काम करता है। चौथा प्रश्न उसके कार्यों को लेकर है। नगर निगम के समस्त कार्यों को बिंदुवार लिखें। लगभग 20 कार्यों का लेखा जोखा आपको यहाँ दिया गया था और कमोबेश यही कार्य कुछ कम स्तर पर और कुछ कम संख्या में नगर पालिका के हैं और नगर पंचायत के हैं। तो इसलिए ये प्रश्न बड़ा अहम हो जाता है कार्यों को समझने के लिए। लिपिबद्ध करें कि इन कार्यों का बिंदुवार जिक्र करें। उसको विस्तार से आपको नहीं लिखना है, लेकिन निश्चित रूप से हर मुद्दे, हर कार्य के बारे में कुछ न कुछ जरूर वहां आपकी लेखनी में रहे। पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न है, जनपद और नगर पंचायत में क्या अंतर है? संरचना के मामले में, संगठन के मामले में और आय व्यय के स्रोत के मामले में। ये अंतर को आप स्पष्ट करें किसके बीच में? नगर पंचायत और जनपद, जन परिषद के बीच में, नगर पालिका परिषद के बीच में। और अंतिम प्रश्न हुआ, जिला पंचायत और नगर निगम की तुलना करें। जिला पंचायत और नगर निगम में अंतर बताएँ, दोनों में क्या अंतर है? यदि आप पाँच अंतर पाते हैं, संगठन, कार्यशैली, प्रशासनिक दृष्टि से, आय व्यय की, तो उन पाँचों अंतरों को पाँच बिंदुओं में तुलना करते हुए लिखें। तो इस प्रकार ये सभी प्रश्न यहाँ पर आपके सामने होगा और इसको हल करेंगे तो निश्चित रूप से आप स्थानीय स्वशासन पर अच्छी पकड़ रख सकेंगे। अंतिम प्रश्न छत्तीसगढ़ से संबंधित। छत्तीसगढ़ राज्य गठन के पश्चात पंचायत और ग्रामीण विकास की दिशा में क्या-क्या प्रयास किए गए हैं, इस पर आपको इस अध्याय में विस्तार से उत्तर तो नहीं मिलेगा, पर आपको स्वयं को थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सा शोध करना पड़ेगा। तो छत्तीसगढ़ राज्य गठन के पश्चात पंचायत एवं ग्रामीण विकास की दिशा में क्या-क्या प्रयास किए गए, इस पर संक्षिप्त में लिखें। और उसी के साथ इसी प्रश्न छह का दूसरा भाग, छावनी और पोर्ट ट्रस्ट क्या हैं, छावनी बोर्ड, कैंटोनमेंट बोर्ड और पोर्ट ट्रस्ट क्या हैं, इसमें दोनों में तीन-तीन लाइनों में उत्तर दें।